rope hero, मैं तुझे अब छोड़ूंगा नहीं। उस rope hero ने मेरा लाइट हाउस जलाया तो जलाया, लेकिन उसके अंदर खड़ी मेरी रोबोटिक कार भी जला दी। ये सब उस टिप्सन के वजह से हुआ है। टिप्सन, मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं।
यो तो गुड डे यारों। यारों तुम लोग जानते हो टिप्सन का पता नहीं यार आज क्यों सुबह ही सुबह फ़ोन आ गया। वो कह रहा कि ईविल हल्क पूरे बाइस टाउन में पुंगी बजा रहा है लोगों की। पता नहीं हो क्या रहा है, चल क्या रहा है बाइस टाउन में। ईविल हल्क को तो मैंने काफ़ी दिनों से देखा नहीं था, जब से मैंने उसका लाइट हाउस जलाया है ना तब से वो बाइस टाउन में दिखा ही नहीं है। लेकिन अब अचानक से कैसे आ गया, लगता है फिर से पिटने चाहता है मेरे से। चलो यार उसकी पुंगी बजा के आते हैं ईविल हल्क की। पहले चलते हैं टिप्सन के पास, पता नहीं क्यों फ़ोन कर रहा था मुझे। जल्दी से चलते हैं यार, मज़े आएंगे। पर मुझे ये समझ में नहीं आ रहा ईविल हल्क अचानक से क्यों आ गया कि लाइट हाउस मैंने तोड़ा था, इसका बदला लेने आया है क्या? कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है मेरे को तो। जो भी होगा टिप्सन के पास जाकर मालूम चलेगा। यो, अबे अबे क्या हो रहा है, बिल्डिंग पर लगानी थी। अबे शिट यार, अब मैं नीचे किधर जाऊंगा, नीचे तो बहुत गहरा है। अबे यार मेरे लग ना जाए कहीं। अबे मोटरसाइकिल गिरी है मत, टूटी मत, बच गई। हाँ मुझे लगा मेरी मोटरसाइकिल उछल के गिर पड़ेगी, पर वो बच गई आखिरकार। यार मोटरसाइकिल भी मस्त है, तुम लोग तो जानते ही हो यार ये मोटरसाइकिल मुझे किसने गिफ्ट करी थी। ओ अबे पागल है क्या मोटरसाइकिल, ये कौन था, कौन था जिसने मेरी टक्कर मारी? इसको तो मैं छोड़ूंगा ना, निकल जाए इधर से। वैसे भी सुबह सुबह दिमाग ख़राब करना नहीं चाहता हूँ मैं अपना। यारो ये मोटरसाइकिल हमें हमारे प्यारे स्पाइडरमैन के छोटे भैया, नाना के फूफा के ताऊ, पता नहीं किसने यार, बेन टेन ने शायद गिफ्ट करी थी, मेरे को तो याद भी नहीं है। हाँ चलो यार छोड़ो ये सब। वो देखो टिप्सन, टिप्सन वोरा। अबे टिप्सन भाई देख मैं आ गया। वाह अबे rope hero इतनी देर से फ़ोन कर रहा हूँ। अबे आ तो गया, और क्या तेरा फ़ोन का मैं अपना नहीं जेब में ले, ले बार बार उठाते रहूँ। अबे rope hero तेरे को मालूम है वो वो ईविल हल्क मेरे पास आया था और उसने कहा,
ओ टिप्सन, उस rope hero ने मेरा लाइट हाउस जलाया, मैं सह गया, लेकिन उसके अंदर मेरी रोबोटिक कार भी रखी थी जिसे मैंने सालों की मेहनत के जरिए बनाया था, और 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 उसने भी वो भी ब्लास्ट कर दी। मैं उसे छोड़ूंगा नहीं। अगर अगर तूने मुझे मेरी रोबोटिक कार वापस नहीं दी ना तो मैं तो मैं तेरी गर्लफ्रेंड को उठा के ले जाऊंगा।
अबे क्या बात कर रहा है, ये काम कब से शुरू कर दिया? rope hero, rope hero बचा ले भाई, बचा ले। अबे तेरी तो ऐसे कम तेरी तेरी गर्लफ्रेंड के लिए मैं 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 क्या करूँगा? अबे rope hero प्लीज यार, वो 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 उसकी रोबोटिक कार ईविल हल्क की उन उन ज़ॉम्बीजों के पास मिलेगी कि प्लीज़ लिया।
अबे टिप्सन तू पागल हो गया, वो ज़ॉम्बीज है यार, ज़ॉम्बीज मेरे को बहुत मारेंगे। rope hero मैं, मैं तुझे मिशन देता हूँ यार। हाँ, अगर ये टिप्सन मेरा दोस्त ना होता तो आज ये किबाड़ में घुसा पड़ा होता। छे, आखिर यार जाना पड़ेगा। बेफालतू में मैंने टिप्सन का फ़ोन उठाया। ठीक रहता हूँ जब मैं टिप्सन का फ़ोन ना उठाता हूँ, कम से कम ये मुसीबतों में तो ना फंसता हूँ। ये टिप्सन मुझे हमेशा मुसीबत में फंसाता है। कोई ना यार, चलते हैं। वो ईविल हल्क, ईविल हल्क मेरा दुश्मन है, फिर भी उसके लिए हम लोग कार लेने चलते हैं, वो भी मॉन्स्टर रोबोटिक कार। यार तुम लोगों को मालूम है अगर वो वाली कार फिर से उस ईविल हल्क के हाथ लग गई तो क्या हो सकता है, पता नहीं क्या हो सकता है, लेकिन जो होगा बेकार होगा, सबसे बुरा ही होगा, अच्छा तो कुछ भी नहीं होगा, ठीक है ना। हम लोग चलते हैं ज़ॉम्बीज वेव, वहाँ पर उन ज़ॉम्बीजों से रिक्वेस्ट करेंगे कि भाई दे दो। तुम्हें क्या लगता है, तुम्हें क्या लगता है ईविल हल्क, ईविल हल्क यार सबका दुश्मन है, वो ज़ॉम्बीजों का भी है, विलन का भी है, मेरा टिप्सन सबका है, और वो दे देंगे ज़ॉम्बीज। बताओ यार ज़ॉम्बीज उसे वो रोबोटिक कार दे देंगे, अपनी रोबोटिक कार। पता नहीं यार क्या होने वाला है अब, पर जो होगा देखा जाएगा। पहले नंबर तो जल्दी से चलते हैं ज़ॉम्बीज वेब। अब यार इधर से ही रास्ता था ना, अब कुछ ज़्यादा ही लंबा हो चुका है यार। ओ अबे यार लग गई रे, ये पता नहीं यार ये कौन लगा देता है बार बार खिड़कियाँ। कोई ना यार, अभी हमारे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है, जल्दी से चलते हैं ज़ॉम्बीज वेब। हाँ यारों वो ईविल हल्क, अगर ईविल हल्क के हाथों लग गई वो कार तो ठीक नहीं होगा। और यार अगर हम नहीं देते हैं तो टिप्सन की गर्लफ्रेंड को वो ले जाएगा। कहाँ ले जाएगा यार, मुसीबत है ससरी, ले जाने दो यार, ले जाने दो। टिप्सन में दिमाग ना है, बस लूट रही है उसे वो, मालूम है टिप्सन को भी, लेकिन फिर भी भैया ना ना ना, तुम्हें कटना है तो भाई तुम कटो, अपन को ना कटना, ठीक है ना। मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा, दे रहे हैं तो दे दे, ना दे रहे हैं तो तेल लगाओ, मैं किसी की भैया ना करने वाला। अरे ईविल हल्क यार मेरा दुश्मन है, मैं उसके लिए मिशन करूँगा, तुम लोग बोलो यार। चलो यार जो होगा देखा जाएगा। सबसे पहले अंदर चलते हैं इस ज़ॉम्बीज वेब के। यो अबे कोई है कि, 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 किबाड़े तो खोलो यार। आ, यारो मैं अंदर तो आ गया हूँ, लेकिन ये ज़ॉम्बीज तो बड़े गुस्से लग रहे हैं। अबे अबे ज़ॉम्बीजों, मैं तुमसे लड़ने के लिए थोड़ी ना आया हूँ।
अबे rope hero तू यहाँ पर किसी भी तरह आया हो, लेकिन क्यों आया?
आ, वो, वो, वो मुझे यार तुमसे तुम्हारी जो, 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 ज़ॉम्बीज कार चाहिए यार तुम्हारी।
ओए वो मेरी रोबोटिक कार है, तू कैसे ले सकता है?
अ, अबे वो ईविल हल्क मंगा रहा है यार, समझा करो यार। तुम्हारी तो ऐसे कम तैसे, तुम लोग ऐसे मानोगे नहीं, निकलो यहाँ से।
आ, अबे rope hero वो हमारी सिक्योरिटी वाली कार है। ईविल हल्क हमारे ज़ॉम्बीज वेब पे कब्जा करना कर ले, इसलिए हमने उसको सिक्योरिटी के लिए रखा है, हमें मत मार।
अबे तुम लोगों की तो मैं क्या करूं बताओ यार, वो मेरी दिमाग खराब कर रहा है। अबे तू ही बता टकले।
हाँ मैं तुझे दे दूंगा, दे दूंगा rope hero, दे दूंगा, लेकिन उससे पहले तुझे भी हमारे लिए एक रोबोटिक कार लेके आनी होगी जो हमारी ज़ॉम्बीज वेब की सिक्योरिटी करेंगी।
आ, ये ठीक है, हाँ ये ठीक है यार, ये ये ठीक है। हम लोग ज़ॉम्बीजों के लिए एक रोबोटिक कार लाएंगे। अरे बा, और अरे अरे टकले ज़ॉम्बीज मैं ले आऊँगा भाई, उठ रहा है, समझ रहा है।
आ, बेहोश हो गया क्या?
ठीक है rope hero, हम तुझे फिर दे देंगे अपनी zombies car, robotic car, evil Hulk की कार।
ठीक है यार, चिल्ला क्यों रहा है यारों? एक ही रोबोटिक कार है पूरा vice town में, जो कि सबसे ज़्यादा ताकतवर है, ग्रीन ट्रांसफार्मर। यारो हमें ग्रीन ट्रांसफार्मर कार को ढूंढना पड़ेगा इस vice town में कहीं पर भी। चलो यार जल्दी से चलते हैं, पर मुझे मालूम ही नहीं है वो ज़ॉम्बी जो कि यार वो <laughs> ग्रीन ट्रांसफार्मर कार मिलेगी कहाँ पर। मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा यार, ज़ॉम्बी जो कार यार जो को, अरे यार मेरा तो दिमाग ख़राब हो रहा है, मेरे पे तो कुछ समझ में ही ना आ रहा है, करूँ तो करूँ क्या। लेकिन यार हमें सबसे पहले ग्रीन ट्रांसफार्मर कार को ढूंढना पड़ेगा, और ग्रीन ट्रांसफार्मर कार हमें कहाँ मिल सकती है, जहाँ पर भी मिलेगी उसे ढूंढेंगे। लेकिन सबसे पहले तो मुझे कोई कार चाहिए यार, मैं किस पे बैठूँ, मेरे पास तो कोई बैठने की चीज़ ही ना है। ये मोटरसाइकिल मस्त है यार, इसको मैं खींचता हूँ। अबे आ जा इधर, ये तो उड़ते हुए आ रही है। चलो यार हमें मोटरसाइकिल तो मिल गई, अब फटाफट से इस पर बैठते हैं और चलते हैं फटाफट से उस ग्रीन ट्रांसफार्मर कार को ढूंढने के लिए। यारों हो ना हो वो मिलिट्री बेस के आसपास होगी ज़रूर, हम लोग ना मिलिट्री बेस चलते हैं, वहाँ पर ही मुझे मिलेगी। ओ अबे यार ये क्या ठुक गई। अबे यार क्या पागल है ये दीवालें मेरे आसपास क्यों रहती हैं। चलो यार कोई ना, दीवालों की भी क्या गलती, ये मोटरसाइकिल की सब गलती है, खुद ही खुद ही दीवालों से जाकर टकरा गई। शायद मेरी गलती है, मैं टकरा गया। अरे जो भी गलती होगी होगी यार। अबे यार अब तो इसकी गलती थी, बेफालतू में मेरे सामने घुसड़ आया, जबकि यार देख रहे हो तुम लोग यहाँ से कोई बंदा आ रहा है, इनके दिमाग की तो ऐसे कम तैसी, पता नहीं किन्ने लाइसेंस दे दिए इन लोगों को, पता नहीं यार। चलो यार हम लोग चलते हैं जल्दी से जल्दी मिलिट्री बेस, मेरा तो दिमाग ख़राब हो रहा है इधर खड़े खड़े। वो देखो यार ये आ गया अपना मिलिट्री बेस vice town का। हो ना हो ग्रीन ट्रांसफार्मर कार यहीं पर मिलेगी मुझे। अब किसी से ठुकना नहीं है, बस बस किसी से ठुकूँ ना फिर तो आराम से पहुंच जाऊंगा। यहाँ पर यार कहीं ना कहीं तो होगी, पहले हम लोग ढूंढते हैं, अच्छी तरीके से ढूंढते हैं कहाँ मिल सकती है। अबे ग्रीन ट्रांसफार्मर कार कहाँ पर चली गई तू यार? यहाँ पर तो कहीं दिखाई दे ही नहीं रही है यार। हो ना हो इधर ही कहीं होगी, बस दिखाई नहीं दे रही है मुझे। क्या करूं, इस मोटरसाइकिल से पहले उतरो, ये मोटरसाइकिल ही बेकार है सच्ची, मेरे को ठीक से चढ़ा ही ना पा रही है। हाँ यहाँ पर तो यारो मैंने पूरी जगह देख ली, यहाँ पर ग्रीन ट्रांसफार्मर कार कहीं पर भी नहीं है। क्या हो सकता है, कहाँ जा सकती है? हाँ, अबे यार, अबे अबे ये कहाँ से आ गई? अबे अभी तो थोड़ी देर पहले नहीं थी। अबे ये क्या हो गया? अबे तुम पागल हो गई हो क्या? ग्रीन ट्रांसफार्मर कार ऐसे कैसे आ सकती हो बिना बताए? अरे रे अबे तेरे को मैं ज़ॉम्बीजों के पास ले जाने वाला था, तू मेरे को काहे के लिए मार रही है यार? लगता है इसको मालूम चल गया कि मैं इसको ज़ॉम्बीजों के पास ले जाने वाला था। इसकी तो ऐसे कम तैसी, मेरे पास कोई गन भी तो नहीं है। अबे सब गन बेकार बेकार पड़ी हुई है मेरे पास। अबे भाग लो इधर से, भाग लो। अभी तो ये जीत जाएगी अगर मेरे से लड़ाई हुई तो। यहाँ से मेरी हेल्थ भी बहुत कम है, भाग लो रे rope hero, भाग इधर से फटाफट। अरे अरे ये पागल कर देगी ग्रीन ट्रांसफार्मर कार यारो। मैं तो यहाँ से जा रहा हूँ टिप्सन की तो ऐसे कम तैसी ऐसे ऐसे ऊट पटांगी मिशन करवाता रहेगा। वो ग्रीन ट्रांसफार्मर कार है, कोई छोटी मोटी कार थोड़ी ना है।
अब इन ज़ॉम्बीजों को ये ग्रीन ट्रांसफार्मर कार मैं दूंगा और वो ज़ॉम्बीज फिर मुझे देंगे उस ईविल हल्क की कार। और ईविल हल्क की कार अगर एक बार मुझे मिल जाती है फिर तो ये वाइस टाउन पे सिर्फ मेरा कब्जा होगा, सिर्फ मेरा कब्जा। उस ईविल हल्क को भी मैं लात मार के निकाल दूंगा अपनी पार्टनरशिप में से। अबे पुलिस वालों, तुम मेरे सामने टिक नहीं सकते। अब तो ये ग्रीन ट्रांसफार्मर कार मेरी है, मेरे बस में है। मैं अगर नाचने को कहूँगा तो नाच ही रही है। अबे तेरी तो ऐसे कम तैसे निकल और नाचते रहे, नाचते रहे, नाचते रहे। rope hero आऊँगा मैं जल्दी तेरी पुंगी बजाने, तेरा वाइस टाउन तुझसे छीनने के लिए। और हाँ यार, एक और बात तुम लोगों से ज़रूरी,
तो गुड डे आ रहा हूँ, फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में, जब तक के लिए गुड डे आ रहा हूँ। और हाँ यार, तुम लोग इन वीडियो को देखो, कतई इन वीडियो को शेयर करो, शेयर शेयर शेयर, ठीक है ना। तो गुड डे आ रहा हूँ, फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में, जब तक के लिए गुड डे आ रहा हूँ। और बस और क्या ही बोलें, तो गुड डे आ रहा हूँ और सबको थैंक यू।